अभी हम लोग हैं अंबेडकर छात्रावास सिवान में और यहाँ पे हम कुछ छात्रों से बात करेंगे जिस तरीके से बिहार सरकार एक हल्फनामा दिया है छात्रवृत्ति को लेकर के कि हम इस बार SC/ST को छात्रवा जो उनको मिलता है खास करके छात्रवृत्ति वो नहीं दे पाएंगे। एक बड़ा गंभीर मामला है जिस तरीके से केंद्र सरकार हो या बिहार सरकार हो या भी कोई भी सरकार हो दलितों को लेकर के जो बात करती है, एक उत्थान की बात की जाती है, शिक्षा की बात की जाती है, उसी का एक बहुत अहम कड़ी होता है खास करके ये जो छात्रवृत्ति। लेकिन अगर वही छात्रवृत्ति सरकार बंद करने के लिए हल्फनामा दे रही है, कह रही है कि हमारे पास बजट नहीं है, तो एक बड़ा गंभीर विषय है कि जाहिर है कि वो बच्चे आखिर जाएंगे कहाँ, जो कहीं ना कहीं पढ़ाई में आगे तो बढ़ जाते हैं लेकिन उनका कहीं ना कहीं पैसे की वजह से या फिर उसके अभाव में वो पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। मैं कुछ छात्र हैं उनसे बात करूंगा कि जिस तरीके से अभी जो मामला चल रहा है, एक हल्फनामा दिया गया बिहार सरकार को लेकर कि छात्रवृत्ति नहीं दे पाएंगे हम लोग SC/ST को, क्या कहते हैं आप लोग?
सबसे पहले तो The Activist सुनने वाले श्रोता लोग को नमो बुद्धाय, जय भीम। छात्रवृत्ति की बात है तो छात्रवृत्ति सरकार को देनी चाहिए, जिससे गरीब बड़े वंचित छात्र लोग पढ़ाई कर सके अपना। सरकार इस पे पहले शुरू में बहुत बढ़िया काम की। सरकार ने इस योजना को जो छात्रवृत्ति योजना है बहुत बढ़िया से चलाई। बाद में हुआ क्या, इसका जितना पैसा जो इस विभाग में रहता था, इसका पैसा निकाल कर दूसरे विभागों में लगा दिया जाता था, खर्च कर दिया जाता था। तो अभी हाल फिलहाल में जो सरकार है, बिहार सरकार, उसने नोटिस याचिका दायर की है हाई कोर्ट में कि हमारे पास इसका पैसा नहीं है, हम भुगतान नहीं कर पाएंगे। तो यही बात है। तो हम सरकार से यही कहना चाहेंगे, नीतीश सरकार इस चीज़ में बहुत पहल करती है, तो हम उससे आग्रह करेंगे कि जो सरकारी हम लोग को छात्रवृत्ति मिलती है उसको दी जाए, जिससे गरीब छात्र पढ़ सके और आगे बढ़ सके। और एक और बात है जी सर, बोलिए सर।
एक, एक हम सवाल इसमें भी करेंगे कि जिस तरीके से अभी जो सरकार मतलब कहती है कि हम SC/ST के लिए आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एक आप लोगों के लिए एक बड़ा मजबूत पहल हो जाता है ना, अगर SC/ST को सरकारी छात्रवृत्ति मिलती है तो उसका क्या क्या बेनिफिट मिलता है, ज़रा बताइए।
देखिए, बेनिफिट ये मिलता है कि हम लोग को किताब, बुक्स, महंगे महंगे जो किताब होते हैं, जो ट्यूशन फ़ी होते हैं, स्कूल का जो फ़ी होता है, वो हम लोग दे नहीं पाते हैं। तो ये सरकार जो छात्रवृत्ति देती है तो उसमें हम लोग को बहुत ज़्यादा मदद मिलती है, जिससे हम लोग कोई भी कोर्स करने के लिए हम लोग को सहायता मिलती है। जो यहाँ जैसे गांव से बहुत गरीब परिवार से आकर के यहाँ सीवान में बीच शहर में अंबेडकर जी के संविधान के द्वारा जो छात्रावास का निर्माण कराया जाता है, रहते हैं लोग, उनको इस शिक्षा से वंचित होना पड़ेगा।
तो ये तो समझ लीजिए सरकार कहीं ना कहीं आप लोगों के साथ एक बड़ा
जी जी, भेदभाव तो कर रही है, दलितों के साथ भेदभाव हो रहा है। जो पहले एक तो पहले आपने दिया, फिर बीच में मन आया तो उस पर रोक लगा दिए, तो ये तो गलत बात है।
कि महागठबंधन की सरकार।
जी, महागठबंधन की सरकार है तो इसमें तेजस्वी जी को कहेंगे, जब उनके पिताजी कहा करते थे कि वो भैंस चराने वालों, वो सुअर चराने वालों, स्कूल जाओ और विद्यालय में जाकर पढ़ो, शिक्षा ग्रहण करो। तो आज उनके बेटा सुपुत्र जिनको तेजस्वी यादव बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं, तो उनको इस मामले पे संज्ञान लेते हुए, जैसे उनके पिताजी कहा करते थे कि जाओ विद्यालय पढ़ो लिखो, तो उनको ये सारी चीज़ों को ध्यान रखते हुए उनको छात्रवृत्ति पे पहल करनी चाहिए और बोलनी चाहिए कि छात्रवृत्ति दलित छात्रों को देनी चाहिए।
चलिए मैं आपसे फिर बात करूंगा, क्या होगा अब तो चूंकि बिल्कुल आप लोग जो पढ़ाई कर रहे हैं, अगर ये छात्रवृत्ति रुक जाती है तो ये तो ग्रहण लग जाएगा ना, आगे क्या होगा फिर?
आगे फिर वही होगा, हम लोग नीच जाति अथी कमज़ोर जाति से आते हैं, उसके बाद से हम लोग के परिवार का जो अथी है आगे चल के उतने तो हम लोग बड़े अथी से नहीं, घराने से है नहीं, सक्षम नहीं है कि बड़े माने किताबें हो या बड़े स्कूल में पढ़ सके।
सक्षम नहीं है,
इससे हम लोग को बहुत माने राहत मिलती है, जिससे हम लोग पढ़ लेते हैं, पढ़ पाते हैं, किताबें भी खरीद सकते हैं, खरीद लेते हैं, ट्यूशन फ़ी होता है वो भी देते हैं। तो इस चीज़ को बंद ना किया जाए। ये लोग हम हम अभी बीए कर रहे हैं।
किस क्लास में है? ग्रेजुएशन कर रहे हैं।
जी।
सब्जेक्ट क्या है?
मेरा हिंदी ऑनर्स है।
हिंदी ऑनर्स।
जी।
आगे क्या सोचे हैं करने के लिए?
आगे अब फाइनल होने के बाद एमए करेंगे, उसके बाद टीचर लाइन के
गोल तो लेके चले होंगे ना कि हमको क्या बनना है, कुछ तो।
टीचर लाइन में।
टीचर्स लाइन में। अच्छा, आप क्या लेके गोल चल रहे हैं?
जी।
देखिए, हम लोग का है बीपीएससी करने के लिए। बीपीएससी में जो सर्वश्रेष्ठ पद है एसडीएम, इस सब चीज़ का टारगेट है। और साथ में जितने एसआई, बिहार दरोगा, ये सब चीज़ है, ये सब का भी।
अभी आप क्या कर रहे हैं?
अभी मैं भी ग्रेजुएशन पास हूँ और एमए में एडमिशन है सर।
अब बताइए कि आपका अगर देखा जाए तो अभी आधा अधूरा आप लोगों का भी है, अगर ये मामला आगे बढ़ गया तो फिर
जी जी जी। जी जी। और साथ में हम लोग का ग्रेजुएशन करने के बाद हम लोग अभी हाल फिलहाल में डीएलएड में मेरा एडमिशन हुआ, तो उसमें हम लोग का छात्रवृत्ति एडमिशन जो हुआ उसमें सात हज़ार रुपया लगता है। तो अभी हाल फिलहाल में फॉर्म भरने का आया था स्कॉलरशिप, पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप भरने का, जो कि भरे हैं, तो उसमें सात हज़ार रुपया हम कर्ज काट कर दिए थे। एसडीएम इस सब चीज़ का टारगेट है। और साथ में जितने एसआई, बिहार दरोगा, ये सब चीज़ है, ये सब का भी।
अभी आप क्या कर रहे हैं?
अभी मैं भी ग्रेजुएशन पास हूँ और एमए में एडमिशन है सर।
अब बताइए कि आपका अगर देखा जाए तो अभी आधा अधूरा आप लोगों का भी है, अगर ये मामला आगे बढ़ गया तो फिर
जी जी जी। जी जी। और साथ में हम लोग का ग्रेजुएशन करने के बाद हम लोग अभी हाल फिलहाल में डीएलएड में मेरा एडमिशन हुआ, तो उसमें हम लोग का छात्रवृत्ति एडमिशन जो हुआ उसमें सात हज़ार रुपया लगता है। तो अभी हाल फ़िलहाल में फॉर्म भरने का आया था स्कॉलरशिप, पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप भरने का, जो कि भरे हैं। तो उसमें सात हज़ार रुपया हम कर्ज काट कर दिए थे, दूसरे किसी से ले कर दिए थे कि ताकि मतलब हम एडमिशन अभी ले ले, तो हम यह स्कॉलरशिप के लिए भरे हैं। तो अगर मुझे वो स्कॉलरशिप मिल जाता तो शायद मैं जिससे कर्ज लिया था मैं उसको दे सकता।
बात करूँगा क्या होगा अब तो चूँकि बिल्कुल आप लोग जो पढ़ाई कर रहे हैं, अगर ये छात्रवृत्ति रुक जाती है तो ये तो ग्रहण लग जाएगा ना, आगे क्या होगा फिर?
आगे फिर वही होगा, हम लोग नीच जाति अथी कमज़ोर जाति से आते हैं, उसके बाद से हम लोग को परिवार का जो अथी है आगे चल के उतने तो हम लोग बड़े अथी से नहीं, घराने से हैं नहीं, सक्षम नहीं हैं कि बड़े माने किताबें हो या बड़े स्कूल में पढ़ सके। इससे हम लोग को बहुत माने राहत मिलती है, जिससे हम लोग पढ़ लेते हैं, पढ़ पाते हैं, किताबें भी खरीद सकते हैं, खरीद लेते हैं, ट्यूशन फ़ी होता है वो भी देते हैं। तो इस चीज़ को बंद ना किया जाए। ये लोग हम हम अभी बीए कर रहे हैं।
किस क्लास में है? ग्रेजुएशन कर रहे हैं।
जी।
सब्जेक्ट क्या है?
मेरा हिंदी ऑनर्स है।
हिंदी ऑनर्स।
जी।
आगे क्या सोचे हैं करने के लिए?
आगे अब फाइनल होने के बाद एमए करेंगे, उसके बाद टीचर लाइन के
गोल तो लेके चले होंगे ना कि हमको क्या बनना है कुछ तो।
टीचर लाइन में।
टीचर्स लाइन में।
जी।
आप क्या लेके गोल चल रहे हैं?
देखिए, हम लोग का है बीपीएससी करने के लिए। बीपीएससी में जो सर्वश्रेष्ठ पद है एसडीएम, इस सब चीज़ का टारगेट है। और साथ में जितने एसआई, बिहार दरोगा, ये सब चीज़ है, ये सब का भी।
अभी आप क्या कर रहे हैं?
अभी मैं भी ग्रेजुएशन पास हूँ और एमए में एडमिशन है सर।
अब बताइए कि आपका अगर देखा जाए तो अभी आधा अधूरा आप लोगों का भी है, अगर ये मामला आगे बढ़ गया तो फिर
जी जी जी। जी जी। और साथ में हम लोग का ग्रेजुएशन करने के बाद हम लोग अभी हाल फ़िलहाल में डीएलएड में मेरा एडमिशन हुआ, तो उसमें हम लोग का छात्रवृत्ति एडमिशन जो हुआ उसमें सात हज़ार रुपया लगता है। तो अभी हाल फ़िलहाल में फॉर्म भरने का आया था स्कॉलरशिप, पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप भरने का, जो कि भरे हैं। तो उसमें सात हज़ार रुपया हम कर्ज काट कर दिए थे, दूसरे किसी से ले कर दिए थे कि ताकि मतलब हम एडमिशन अभी ले ले, तो हम यह स्कॉलरशिप के लिए भरे हैं। तो अगर मुझे वो स्कॉलरशिप मिल जाता तो शायद मैं जिससे कर्ज लिया था मैं उसको दे सकता था। जी जी।
आप क्या करते हैं?
मैं पीजी फाइनल ईयर है।
पीजी फाइनल ईयर।
जी, अभी बीपीएससी का तैयारी चल रहा है।
आपके पिताजी क्या करते हैं?
पिताजी फार्मर है, खेती बाड़ी करते हैं।
अच्छा, एक बात बताइए कि आप लोग एक उम्मीद के तहत इस छात्रावास में अगर हैं और अगर सरकार छात्रवृत्ति बंद कर दे रही है तो फिर आगे क्या कर पाएंगे आप लोग?
आगे सर बहुत हम लोग का अच्छा कठिनाइयाँ होगी सर। अब मान लीजिए अब छात्रवृत्ति मिलता है तो सब चीज़ ठीक रहता है। मान लीजिए कि सब हम लोग का बुक वगैरह, कोचिंग का फीस, यहाँ रहना, सब इसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है।
कि आप लोग एक उम्मीद के तहत इस छात्रावास में अगर हैं और अगर सरकार छात्रवृत्ति बंद कर दे रही है तो फिर आगे क्या कर पाएंगे आप लोग?
आगे सर बहुत हम लोग का अच्छा कठिनाइयाँ होगी सर। अब मान लीजिए अब छात्रवृत्ति मिलता है तो सब चीज़ ठीक रहता है। मान लीजिए कि सब हम लोग का बुक वगैरह, कोचिंग का फीस, यहाँ रहना, सब इसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। इसके लिए।
आपका नाम क्या है?
ऋषिकेश कुमार नाम पड़ेगा सर।
अभी तो मेरा इंटर जस्ट फाइनल हुआ है, ग्रेजुएशन में अब एडमिशन कराएँगे।
आगे के लिए कुछ सपना तो सोचे हैं ना?
हाँ सर, जैसे बी पी एस सी का तैयारी करेंगे हम लोग, जैसे बिहार सरकार जो हम लोग को यहाँ पर हॉस्टल पर रहने पर मंथली जो मिलता है, वो मिलने से हम लोगों को बहुत राहत मिलता है। जैसे एक हज़ार रुपया मंथली मिलता है हम लोगों को, उससे जैसे हम लोग आगे का अथी कर सकते हैं। बिहार सरकार तो बहुत कुछ हेल्प करती है, जैसे लाइब्रेरी दी है, रहने के लिए इतनी दी है, इतना बड़ा मकान दी है, उसमें और भी सब फैसिलिटी देती है। जैसे ये मिलता है ना एक हज़ार रुपया हम लोगों को, तो इससे बहुत कुछ राहत मिलता है हम लोगों के लिए। तो आगे चल कर बिहार सरकार ना बंद करे, इसको चालू रखे तो बहुत ठीक रहेगा हम लोग।
अच्छा एक बात बताइए कि अभी इन्होंने कहा कि बहुत फैसिलिटी देती है बिहार सरकार, दे भी रही है, लेकिन अभी ऐसा क्या मामला आन, आन पड़ा है कि सरकार जो है कि हल्फनामा दे रही है और कह रही है कि हम छात्रवृत्ति नहीं दे पाएँगे? क्या लग रहा है?
उनको ये सोच रहा है, ये मतलब सरकार ये सोच रही है कि हम पैसा इन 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 जो पैसा जो है ये छात्रावास पर मतलब एस सी छात्र पर खर्च कर रहे हैं। अभी हमारा इतना अथी नहीं कि हम दूसरे अथी पर खर्च करें। इसी को वजह से लग रहा है कि याचिका निकाली है लेकिन
चलिए, आपको क्या लग रहा है, क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, क्या मजबूरी है सरकार की?
सेम है सर। क्या सर? मजबूरी हो सकता है सर, अब डिपार्टमेंट में हम लोग क्या जान सकते हैं, लेकिन मजबूरी दिक्कत है सर, हम लोग के ही क्यों मजबूरी लिया जा सकता है?
बिल्कुल वही तो पूछना है ना,
जी, SC/ST पर ही क्यों लिया जा सकता है? बहुत सा डिपार्टमेंट है सकते हैं, लेकिन मजबूरी दिक्कत है सर, हम लोग के ही क्यों मजबूरी लिया जा सकता है?
बिल्कुल वही तो पूछना है ना,
जी, SC/ST पर ही क्यों लिया जा सकता है? बहुत सा डिपार्टमेंट है। जी।
तब क्या हो सकता है, मजबूरी क्या हो सकती
देखिए, मजबूरी सर ये हो सकती है जो इस विभाग में जो पैसा आता है, इस विभाग का में पैसा है नहीं, तो विभाग का पैसा जब दूसरे विभाग में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं तो इस विभाग में पैसा दूसरे विभाग से क्यों नहीं ट्रांसफ़र ला सकते हैं?
है? सवाल तो यही बनता है कि आखिर क्यों जब सरकार या जब चुनाव होता है तो यही नेता, यही पार्टियाँ बार-बार ये दावा करती हैं कि हमें दलितों का वोट चाहिए, SC/ST का वोट चाहिए, माइनॉरिटी का वोट चाहिए, लेकिन जब इसका अधिकार देने का समय आता है, देती भी हैं और उसके बाद बीच मझधार में अगर छोड़ देती हैं तो कहीं ना कहीं एक बड़ा विकट परिस्थिति इनके सामने खड़ा हो जाती है। आप जो बता रहे हैं कि कुछ इस कई फंडों का पैसा आता है, कई जगह चला जाता है, तो इसमें आखिर इस तरह का करके, चूंकि अभी तो सामने चुनाव है, तो क्या हासिल करना चाहती है सरकार, किसके दबाव में हो सकती है
सरकार देखिए दबाव में किसी के नहीं रहती है। सरकार को जी जी, ये जो फैसला हुआ है तो सरकार विभाग में देखती है जो पैसा है कि नहीं है।
ये जो फैसला हुआ है इसके बाद?
तो जब इसमें पैसा ही नहीं है, आप जब दूसरे विभाग में खर्च कर दिए हैं तो इस विभाग में लाने के लिए भी कोई प्रावधान कीजिए। जी इस विभाग में लाए जो शोषित वंचित जो छात्र हैं, जो पढ़ रहे हैं, तो उनको इस चीज़ का लाभ मिल सके। और
सिर्फ एजुकेशन का पैसा छीन के लेके जाएँगे वो लोग,
नहीं नहीं, वो तो गलत काम कर रहे हैं, उनको एजुकेशन का पैसा नहीं लेकर जाना चाहिए। जिसका जो
क्या जी?
वोट लेने के समय एस टी एस टी देखते हैं कि हम एस टी एस टी के इतना कर दिए, वो कर दिए, ये विद्यालय बना रहे हैं। और जब पैसा छात्रवृत्ति से हम जो पढ़ते हैं, अपना फीस जमा करते हैं, उस एक हज़ार से अपना खुराकी चलाते हैं, आज वो हम लोग को बंद कर दिए। जिससे हम स्कॉलरशिप पोस्ट स्कॉलरशिप मैट्रिक मिलता है, उस लोग से हम क्या करते हैं, अपना फीस जमा करते हैं लोग, उससे हम लोग का खर्चा चलता है। तो हम उसके माध्यम हम गाँव से निकल कर शहर आए हैं पढ़ने के लिए, क्या कि इससे हम आगे तक जा। अभी हमारा बी ए पार्ट टू चल रहा है। हमारा सोच है कि हम P H D P H D अगर यह स्कॉलरशिप बंद कर देगी तो हम लोग कहाँ जाएँगे?
बिल्कुल बिल्कुल। और क्या बोल रहे थे?
और यही बोल रहे थे कि विभाग में पैसा यहाँ पे जो दूसरे विभाग में खर्च कर रहे हैं, इस विभाग का पैसा दूसरे विभाग में खर्च न करें और जो जिसका अधिकार होता है उसको दिया जाए।
बिल्कुल, आपने देखा कि किस तरीके से सीवान के जो अंबेडकर जो यहाँ का छात्रावास है वहाँ के ये छात्र हैं, इन्होंने साफ तौर पे कहा कि सरकार अगर इस तरह की काम कर रही है या अगर हल्फनामा दिया है तो उस पर फिर से पुनर्विचार सरकार को करना चाहिए, इसलिए क्योंकि हमारा आगे का जो भविष्य है वो कम से कम अंधकार में ना जाए। और जिस तरीके से सरकार जो है कि दलितों को लेकर के, SC/ST को लेकर के जिस तरीके से वादे करती है, उस वादों पर अगर सही तरह से देखा जाए तो वो अमल में लेके आए और आगे आने वाले समय में इस पर पुनर्विचार किया जाए ताकि हम लोग का आगे का पढ़ाई बाधित ना हो। आप देख रहे थे the activist, मैं कौसर अली सीवान से।